आज आपको सिखाने के लिए फिर से एक नई डिजाइन का थालपोस लेकर के आई हूँ उम्मीद है ये थालपोस आपको जरूप पसंद आएगा इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइक और सेर भी करेंगे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करके बिल जरूद दबाएं ताकि समय समय पर आपको हमारे वीडियो मिलते रहें अब इसमें हम 16 सिंगल प्रोशिया बुनेंगे देखे कैसे पहले धागा अंदर की तरफ निकालेंगे तीन फंदे का जंजीरा लेंगे एक दो और ये तीन फिर धागा लेंगे और ये फंदा निकालके दो से निकालेंगे धागा फिर दो से निकालेंगे देखे एक और ये दो टोटल 16 सिंगल प्रोशिया बुननी है तीन फिर धागा लेंगे चार फिशे धागा लेंगे और ये पांच ऐसे ही आप सोला क्रोशिया बुन लीजिए सिंगल क्रोशिया सोला बुन्नी है इसमें टोटल हमने सोला सिंगल क्रोशिया बुन ली है आप इस धागे को पकड़के खीच देंगे देखे इस तरह से आप इसको आपस में जोड़ेंगे उसको जो आपस पहले 3 फंदे का जंजीरा लिया था उसमें पहले वाले फंदे से इसे जोड़ेंगे अब ये धागा उन हटा करके अब हम दूसरे कलर की उन जोड़ेंगे यहीं पर हम अपने दूसरे कलर की उन जोड़ेंगे ये उन तोड़ करके अब ये उन दोड़ पीछे की साइड में रखेंगे अब धागा हम अंदर की तरफ निकालेंगे यहां से धागा निकालेंगे पहली लाइन में हमने 16 सिंगल क्रोश्या बुनी है अब ये दूसरी लाइन है सेकेंड कलर की उन से हम 32 सिंगल क्रोश्या बुनेंगे पहले तीन फंदी का जिंजीरा लेंगे, एक, दो और ये तीन, ये उन साथ में रखनी है, इस तरह से पकड़नी है, फिर धागा लेंगे, और उसी छेर में, हर छेर में दो बार बोलेंगे, दो, अब धागा लेंगे, फिर अगले चेर में, अगले चेर में बुनेंगे, फिर से दो, एक, फिर धागा लेंगे, और उसी छेर में फिर से बुनेंगे, अब हर छेद में हम दो दो बार उलेंगे 32 सिंगल क्रोश्या बुन लिए यह लाइन आप दूसरी पूर कर लिजिए इसी तरह थाल पोस्ट की हमने 9 लाइने पूर कर लिए हैं पहली लाइन में हमने 1 सिंगल क्रोश्या एक चैन एक सिंगल क्रोश्या दूसरी लाइन में हमने 2 सिंगल क्रोश्या एक चैन और 2 सिंगल क्रोश्या तीसरी लाइन में 3 सिंगल क्रोश्या एक चैन और 3 सिंगल क्रोश्या चाथी लाइन में 4 सिंगल क्रोश्या एक चैन और 4 सिं पर यहां से नवी लाइन में ऐख छेयन और यह लाइन खीराए रहद है कि प्वरॉजाह संत तरह तत्विं लिए रर्धी कंबुर्शिय कुल्स ट्रसुराइस लएं जबां लोने वर देशया और अब नेखेवन्हार्भी बनाएं कि इससे हम बाउडर बनाएंगे देखिए जो यह पहला चेद है यहां से हम इसको जोड़ेंगे इस तरह से अब हम दो फंदे का जंजीरा लेंगे एक और यह दो दो फंदे का जंजीरा लेंगे और हर चेद में पांच चेद में हम एक सिंगल कुर्षिया बनाएंगे एक दो तीन चार और यह पांच आप देखिए आप कोई धागा लेंगे और इस तरह से इसे अगले चेद में हाफ सिंगल कुर्षिया बनाएंगे आप देखिए इसमें हम डबल कुर्षिया बनाएंगे धागा लेंगे एक इससे धागा लेंगे और यह दो दो सिंगल कुर्षिया बनाएंगे आप देखिए ध्यान देना है एक और ये दो इस तरह से दो बार हम लपेटेंगे और उसी छेर में डाल करके निकालेंगे दो से निकालेंगे फिर दो से निकालेंगे और ये फिर से दो से निकालेंगे आप जैसे हमने ये दो सिंगल कोर्षिया बनाई है फिर से इसी छेद में दो सिंगल कोर्षिया बनाएंगे एक और ये दो आप फिर से हम जैसे हमने एक हाफ सिंगल कोर्षिया बनाई है अब इस छेद में एक हाफ सिंगल कोर्षिया बनाएंगे इस तरह से अब फिर से हम पांच सिंगल करशिया बनाएंगी एक दो एक तीन तीन और ये चार और ये पांच पांच सिंगल करशिया हमने बुन ली हैं अब एक देखे एक हाफ सिंगल करशिया बुनेंगे अब इस छेद में हम एक हाफ सिंगल करशिया बुनेंगे अब हमें यहाना है फिर हम इस छेद यहां से इस तरह से फंदा निकालेंगे, आप देखें, आप हम यहां तक यह वाली लाइन हम बुन करके लाएंगे, फिर यहीं से यहां तक फिर से एक लाइन बुन करके लाएंगे, इस तरह से यह थालपोस पकड़ेंगे, देखें इस तरह से यह थालपोस पकड़ेंगे, आप हम दो सिंगर दो चैन बुनेंगे एक और दिखिए और ये दो दो चैन बुनेंगे और इसमें यहाँ डाल करके हम फंदा निकालेंगे सिंगर कुर्सिया इस तरह से में अब फिर हम दो चैन बुनेंगे एक और ये दो दो चैन बुनेंगे और गैप में यहाँ से हम डाल करके हाफ सिंगर कुर्सिया बुनेंगे फिर दो चैन बुनेंगे एक दो अब फिर अगले अगले गैप में हम यहां से एक हाफ सिंगल कुर्षिया बनाएंगे इसी तरह से फिर से दो चैनल लेंगे आपको यहां तक आना है यहां तक आप बुन लीजिए फिर आगे आपको बताते हैं लाश्ट में इसे यहां से जोड़ देंगे यहां से जोड़ेंगे इसे लाश्ट में अब फिर से हमें यहां से यहां आना है इसके लिए हम इस तरह से थालपोस पकड़ेंगे अब फिर से हम दो फंदे का जंजीरा लेंगे और यह दो अब इसके पास वाले यहां से इसे निकालेंगे गैप से फिर दो फंदे का जंजीरा लेंगे एक और ये दो जैसे हमने पहली लाइन बुनी है ऐसे ही यहां तक ये लाइन बुननी है दो फंदे का जंजीरा लेकर के अब इसे हाप पिरस्यों के साथ बुन देंगे फिर दो फंदे का जंजीरा लेंगे एक और ये दो अब इसके पास वाले यहां से जोड़ेंगे फिर दो फंदे का जंजीरा लेंगे एक और यह दो अब देखिए इसके पास वाले यहां से जोड़ेंगे फिर दो फंदे का जंजीरा लेंगे एक और यह दो अब यहां से जोड़ेंगे फिर दो फंदे का जंजीरा लेंगे एक और ये दो फिर इसे यहां से जोड़ेंगे फिर से दो फंदे का जंजीरा लेंगे एक दो अब इसे हम यहां से जोड देंगे फिर से दो फंदे का जंजिरा लेंगे एक दो अब यहां से इसे जोड देंगे फिर से दो फंदे का जंजिरा लेंगे एक और यह दो अब इसे हम यहां से जोड देंगे अब फिर से इसका वाडर बनाएंगी जैसे हमने यह वाला बनाया इसका बनाएंगे फिर यहां से यह लाइन यहां तक लाइन लाइंगे फिर से यह लाइन यहां तक लाइंगे इस तरह से यह पूर कर ली हैं उम्मीद है ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा इसे ज्यादा से ज्यादा लोग लाइक और सेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल जरूर दबाएं मिलेंगे आपको अगले वीडियो में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद